Earth Education Centre में आपका स्वागत है। आज हम लोग Bihar civil court peon steno clerk के होने वाले प्रारंभिक परीक्षा जो कि 17 दिसंबर को प्रस्तावित है, उसका हम लोग इंग्लिश सेक्शन का सेट नंबर एट करने वाले हैं। इस चैनल के माध्यम से रुक्मिणी प्लेटफॉर्म प्रकाशन का सेट पूरा कराया जा चुका है। यदि अभी तक आप लोग वीडियो को नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। इसका जीके सेक्शन का भी क्लास क्रमबद्ध तरीके से आ रहा है। देखिए पैटर्न जो है बिल्कुल हूबहू मैंने इस में रखा हुआ है। पहले कॉमन एरर है, कॉमन एरर से आपको थ्री क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। थ्री क्वेश्चन जो है वो कॉमन एरर से हंड्रेड परसेंट फिक्स है कि ये आपको देखने को मिलेंगे। चलिए हम लोग कॉमन एरर को करते हैं। देखिए किस प्रकार बनाना है common error. He ate nothing since. देखिए वर्ड से पकड़ना है, हम लोग बार बार कहते हैं कि कॉमन एरर बनाने के लिए वर्ड से पकड़ना है। यहाँ सिंस का जैसे ही इस्त-, सिंस का जैसे ही इस्तेमाल मिला तो सिंस जो होता है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए प्लस पॉइंट ऑफ टाइम होता है, एक चीज़ ये हो गई। और सिंस का जो स्ट्रक्चर होता है वो होता है has plus V three plus since और प्लस we to होता है। तो यहाँ सिंस के बाद देखिए we to रखा हुआ है, लेकिन इसके पहले जो है हैज प्लस we three, यहाँ पर एट रखा हुआ है जो कि we to है। तो ही के बाद क्या होना चाहिए, हैज प्लस ईटेन होना चाहिए, हैज प्लस ईटेन होना चाहिए, ईटेन यहाँ पर होगा। तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, an experimental vaccine has brought glimmer यहाँ of hope for a malarial researcher. देखिए यहाँ पर बहुत ही, यहाँ पर ए होगा, आर्टिकल ए का इस्तेमाल होगा। ग्लीमर के पहले जो है आर्टिकल ए का इस्तेमाल होगा, ए ग्लीमर होगा। माइनर मिस्टेक है, हो सकता है इस तरह का मिस्टेक आप लोग फाइंड नहीं भी कर पाए, तो आप इसको लीव करना ज़्यादा पसंद करिएगा। तो ऑप्शन बी जो है इसका right answer, sorry option C इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ebb and flow of the tides. सबसे पहले जब यहाँ आप रीडिंग कर रहे हैं तो सबसे पहले एरर फाइंड करने की कोशिश करिए, इसको रीडिंग मत डालिए। जैसे ही हमने पढ़ा द ईव एंड फ्लो, मतलब कि एंड से जुड़ा हुआ है, दो नाउन जब एंड से जुड़े और एक के पहले डिटर्मिनार लगा हुआ है और दूसरा के पहले डिटर्मिनार नहीं लगा हुआ है, इसका साफ मतलब है कि यह एक ही वस्तु को इंगित कर रहा है। जब एक ही वस्तु के लिए जब इंगित कर रहा है तो वर्ब हमेशा सिंगुलर होता है। तो यहाँ आर क्या कर रहा है, या इज होगा। अब डिटर्मिनार, डिटर्मिनार जितने भी आर्टिकल होते हैं सारे डिटर्मिनार है। इसके पहले द लगा हुआ है, ठीक है, लेकिन इसके पहले नहीं लगा हुआ है, और यहाँ पर वर्ब आर रखा हुआ है। तो यहाँ पर ये इसका अर्थ है कि एक ही चीज़ को इंगित कर रहा है। जब एक ही चीज़ को इंगित कर रहा हो तो वर्ब आर नहीं इज होगा। यहाँ पर अगर द रखा होता तो ये नो एरर हो जाता। तो इस तरह से ऑप्शन जो है इस प्रश्न का जो ऑप्शन है वो बी में एरर पार्ट है। आर के स्थान पर क्या होगा, इज होगा। किसके स्थान पर क्या होगा, जिस दिन आप ये फाइंड करना सीख गए उस दिन मैथ की तरह आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि ये हमने सही सॉल्व करके आए हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो आगे रखा हुआ है वो है यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है और ये आपको चार क्वेश्चन मिलेंगे देखने को। ये हंड्रेड परसेंट फिक्स है कि आपको चार क्वेश्चन यहाँ से हंड्रेड परसेंट इंग्लिश सेक्शन में आएंगे। तो चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए, the speaker did not properly space out his speech. एक स्पीकर है, जब वह बोल रहा था तो properly not speech but went on point only, मतलब कि स्पीकर जब कुछ बोल रहा था तो वह पूरी तरह से खुलकर नहीं बोल रहा था, लेकिन वह एक पॉइंट पर क्या कर रहा था, जोर कर रहा था। स्ट्रेस का अर्थ होता है किसी बात पर जोर देकर बोलना, और डिक्राइंग का अर्थ होता है, और डिक्राइंग की अगर बात करें तो अर्थ होता है, डिक्राई का अर्थ होता है निंदा करना। यहाँ किसी बात पर निंदा नहीं, किसी बात पर पॉइंट यानी जोर देकर बोला जा रहा है। तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। डिवोट का अर्थ होता है, डिवोटिंग का अर्थ होता है समर्पण होना, एवॉइड का मतलब होता है अवहेलना करना। तो क्या होगा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question, tourist always enjoyed. जिस तरह से जब ही इंजॉयड दिखे तो इसके बाद अगर वर्ब रखना हो तो हमेशा याद रखिएगा we four में। तो टूरिस्ट जो है always enjoyed to sitting sun in the Darjeeling hill, in the Darjeeling hill. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वॉचिंग हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका क्या होगा, सही उत्तर हो जाएगा। टू वॉच ये खत्म हो गया, प्रीपोजिशन ये भी खत्म हो गया, क्या होगा, वॉचिंग हो जाएगा। ऑप्शन बी आप लोगों को पता ही है। अब अगला जो प्रश्न है, a dash of Japanese artist a step of coach amidst A warm welcome. देखिए यहाँ पर जो बात की गई है, ट्रूप का अर्थ होता है कलाकार का दल, आर्टिस्ट की बात की गई है, तो ट्रूप का अर्थ होता है कलाकार का दल। T R double O P troupe वाला नहीं, T R O U P troupe का अर्थ होता है कलाकार का दल, एक जापानी कलाकार का दल की बात कर रहा है, ठीक है, जिसका वार्म वेलकम स्वागत किया गया। तो ऑप्शन बी इसका क्या होगा, सही उत्तर हो जाएगा। Today student should be recognised dash way things are changing. यहाँ पर तो रिकॉग्नाइज टू का अर्थ होता है, रिकॉग्नाइज टू का अर्थ होता है किसी बात की सच्चाई को स्वीकार कर अपनाना। रिकॉग्नाइज टू हो जाएगा, रिकॉन्साइल्ड, सॉरी रिकॉग्नाइज नहीं रिकॉन्साइल्ड है। रिकॉन्साइल्ड टू का अर्थ होता है किसी बात की सच्चाई स्वीकार कर अपनाना। तो यहाँ पर ऑप्शन बी इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा, option B. The student should reconciled to the way of things are a changing, ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। Next question, Rampa as a mayor of the town and he will assume charge his Friday, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए वो फ्राइडे को क्या करेंगे, चार्ज लेंगे, वो क्या होंगे, चुने जाएँगे मेयर के रूप में, टाउन के मेयर रूप में। ही विल एज्यूम, यहाँ पर एज्यूम किया जा रहा है कि कौन चार्ज लेंगे फ्राइडे को, तो क्या होगा, इलेक्ट होगा, यानी चुने जाएँगे। तो चुने जाएँगे तो वर्ब किस फॉर्म में है, पैसिव में है, और पैसिव के पहले डूअर होना चाहिए। डूअर का अर्थ है एक वर्ब की जरूरत है। इस प्रकार ऑप्शन बी और ऑप्शन ए कट गया, और वर्ब देखिए और पैसिव में है तो भी फोर वाला भी कट गया ऑप्शन, ऑप्शन सी बच गया। ऑप्शन सी इसका क्या हुआ, राइट आंसर। यहाँ पर डूअर के रूप में इज रखा हुआ है और इसका पास्ट में इलेक्टेड भी रखा हुआ है। Rampa elected as a mayor, वो मेयर के रूप में चुने जाएँगे और वो <clears throat> फ्राइडे को जो है अपना चार्ज लेंगे, अपना पद ग्रहण करेंगे, यहाँ इस सेंस में दिया हुआ है। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए आपको तीन सिनोनिम्स और तीन एंटोनिम्स आपको यहाँ क्वेश्चन आएँगे। तो यहाँ पर देखिए अल्टरनेटिव वर्ड दिया हुआ है ऑब्सेशन। ऑब्सेशन, तो ऑब्सेशन का अर्थ होता है जिसके बारे में कोई लगातार सोचता रहे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्री ऑक्यूपेशन, तो यहाँ पर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर, ए इसका सही सिनोनिम्स हो जाएगा। <clears throat> फ्रस्ट्रेशन का अर्थ आप लोगों को पता ही है, ठीक है। डिजेक्शन की अगर बात करें, सस्पिशन भी संदिग्ध होता है। डिजेक्शन की बात करें तो इसका अर्थ होता है निराशा, तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा, सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, डायलेट। डायलेट का अर्थ होता है चौड़ा। डायलेट का अर्थ होता है चौड़ा करना, चौड़ा करना होता है। तो चौड़ा करना है तो इसका सिनोनिम्स की अगर बात करें, इसकी अगर सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, वाइडन हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। वीकेन का अर्थ आप लोगों को पता है और पुश का मतलब धक्का लगाना, तो ऑप्शन सी इसका सही सिनोनिम्स हो जाएगा। ड्यू डुप्लीकेशन है, जिसका अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है, ठीक है, रिप्रोडक्शन, पुनः निर्माण करना। तो ऑप्शन बी इसका क्या होगा, सही सिनोनिम्स हो जाएगा। आगे जो दिया है एंटोनिम्स दिया है opposite meaning to the bold part, तो यहाँ पर दिया है जेंटलमैन। जेंटलमैन का, जेंटलमैन का क्या हो जाएगा, इसका जेंटलमैन का अर्थ होता है सभ्य होता है, विनम्र होता है, जबकि बुअर का अर्थ होता है असभ्य, गवार होता है। तो ऑप्शन बी इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। बुफेन के अगर बात करें तो इसका अर्थ होता है मूर्ख होता है, इसका भी अर्थ जो होता है मूर्ख होता है, इसका अर्थ मूर्ख होता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका राइट एंटोनिम्स हो जाएगा, इसके विलोम शब्द पूछा गया है। पेनिकी की अगर बात करें तो पेनिकी का, पेनिकी का अर्थ होता है भयभीत होना। क्या होता है, भयभीत होना, भयभीत होना, डरना, जिसका क्या हो जाएगा, कॉन्फिडेंट हो जाएगा। कॉन्फिडेंट इसका सही एंटोनिम्स हो जाएगा। क्वाइट, कॉम, इसका अर्थ होता है, क्वाइट का अर्थ होता है शांत होना, सोबर का अर्थ होता है नम्र होता है। तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा, राइट एंटोनिम्स हो जाएगा। आगे आइटम फ्रेज दिया हुआ है, a few days before his death, मरने से कुछ दिन पहले, he made a clean breast of everything. इसका अर्थ होता है दिल की बात बता देना। Made a clean breast of का अर्थ होता है दिल की बात बता देना या अपनी गलती स्वीकार कर लेना। मरने से कुछ दिन पहले made a clean breast of everything, सब कुछ उसने क्या किया, स्वीकार कर लिया, अपनी गलती स्वीकार कर लिया। तो यहाँ क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, कॉन्फेस्ट कर लिया। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। टेक ऑफ शर्ट नहीं, शर्ट उतार दिया। स्पोक इल नहीं, ये भी गलत है। तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा, सही उत्तर हो जाएगा।
I am done for, done for का अर्थ होता है बर्बाद होना, तो रेंट हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका क्या होगा, सही उत्तर हो जाएगा। आगे जो दिया है for a healthy and lasting friendship, healthy और lasting friendship one must own the level. On the level की अगर बात करें इसका अर्थ होता है समान स्टैंडर्ड का, समान स्टैंडर्ड का, इक्वली धनी नहीं, समान स्टैंडर्ड का, यानी मेंटली कंपिटेबल, दोनों समान स्तर का है। तो ऑप्शन बी इसका क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा। ऑनेस्ट बी सिंसियर नहीं, ये भी गलत है। रेडी टू सेक्रीफाइस, बलिदान देने के लिए तैयार नहीं, समान स्तर का, समान स्टैंडर्ड का, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे जो क्वेश्चन दिया हुआ है, the foolish young man should made duck and darkness of, made duck and darkness of का अर्थ होता है बर्बाद करना। क्या होता है, बर्बाद करना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, स्क्वेंडर्ड हो जाएगा। तो ऑप्शन ए इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। आगे जो दिया हुआ है वो है ओ डब्ल्यू एस है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, जो कि ये भी आपको चार क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। Simple fast spreading plant without flowers, ठीक है, कह रहा है सिंपल फास्ट स्प्रेडिंग, तेजी से प्रसार हो रहा है, बिना फूल का, बिना पत्ती का, which can obtain cause disease, और इससे प्रायः जो है रोग होता है। तो क्या होगा, बैक्टीरिया का अर्थ होता है जीवाणु, वायरस का अर्थ होता है विषाणु, एमीबा आप लोगों को पता है यूनिसेलर होता है, यूनिसेलर जीव होता है। फंगस का अर्थ होता है कवक, कवक जो होता है जो बिना फूल का होता है, बिना पत्ती का होता है, और कवक से जो है आप लोगों को पता है इससे बहुत सारे डिजीज होते हैं। तो ऑप्शन डी इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, वन हु इज ग्रीडी, एक वह जो लालची हो। कर्नोभरस का अर्थ होता है मांसाहारी, ओमनीभरस का अर्थ होता है सर्वाहारी, हर्नोभरस का अर्थ होता है शाकाहारी। ए भी भरस हो जाएगा, वन वह, वन हु इज ग्रीडी, एक वह जो लालची हो। तो ऑप्शन बी इसका क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, an area of land that control by a ruler, एक ऐसा एरिया जिस पर शासक का क्या हो, नियंत्रण हो, उसे क्या कहेंगे, डोमेन कहते हैं। जिस पर कि एक शासक का क्या हो, पूरी तरह से निरंतर, नियंत्रण हो। तो यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। आई होप आप लोग को यह सीरीज अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जब भी इस पर कोई न्यू वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपको। और इस पर जीके सेक्शन जो है bihar ssc और bihar ssc और सिविल कोर्ट के लिए कॉम्बाइंड चलाया, कॉम्बाइंड चलाया जाएगा, तो आप लोग इस चैनल के माध्यम से बने रहेंगे। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद।